8.30 को आपका accident होता है और 9 o'clock आप mains की exam देने जा सकता है interview से पहले एक महिने दग आप hospitalized है और उससे एक week पहले आप Delhi जाके उसके preparation कर सकता है तो luck has to come with you उसको आना पड़ेगा और आपको IPS बनाना पड़ेगा मैं exam के लिए निकला, mains मेरा था, सुबह, GST का paper था 8.30 को मेरा scooty sleep हो गया, मेरा ligament injury हो गया, left hand में injury था, seed से bleeding हो रहा था लेकिन मेरे पस दो option थे, मैं खड़ा हूँ आप मैंने देखा, okay, my right hand is safe and I decided I'll go to the exam, all and write the exam मेरे बस दोई option थे, या तो मैं वहाँ से उटके रोने लगू यार, मेरे साथ ही ऐसा क्यू हुआ, मेरा accident हो गया, मेरा mains करा हो गया और hospitalist जाओ या दूसरा option था कि मैं देखू कि मैं तीन गंडे और सरवाई कर सकता हूँ, हाँ, कर सकता हूँ में mains के लिए exam hall में गया यह जितने भी photographs लगे है, सर ने जैसे बताया कि जितने भी इनसान successful हुए, अगर आप उसकी life story देखेंगे तो कही ना कही एक moment आता है, जहाँ पे वो इनसान की जो struggle है, वो peak पे हो जाते है वो इस moment भी आपको decide करना है, कि आपको वहाँ से U-turn लेना है, या आपको वहाँ से आगे निकलना है इन सब लोगों ने decide किया, कि उनको वहाँ से आगे निकलना है and that is the fund of life success उन्ही को मिलता है, जो इस struggle वाले moment से आगे निकलने की सोचता है जब भी आपको लगे कि आपकी सिरी पे बहुत मुसीबत है जब भी आपको लगे कि आप हर तरह से गिर चुके है जब भी आपको लगे कि आपके पास कोई option नहीं है तब एक चीज आप अपने दिमाग में लाएगा कि यही moment है जहां से आपकी तक्दिर बदलने वाली है क्योंकि diamond जो होता है वो जितना ज्यादा गिसता है उतनी ज्यादा उसकी value होती है सोना जो होता है वो जितना ज्यादा तपता है उतनी उसकी value होती है अगर आप जिन्दगी में तप रहे हैं अगर आप जिन्दकी में किस रहे, अगर आपको लग रहा है कि आप हर तरह से मुसीबतों में गिरे हुए है, तभी आपकी जो value वो बटने वाली है और यही मेरा attitude रहे, लोग बोलते ही कि तुम्हारी financial condition ठीक नहीं थी, पापा electrician थे, मम्मी housewife थी, diamond के कार खाने में काम करती थी, उसके बाद उन्होंने marriage में रोटिया बनाने का काम किया, और उस तरस में पड़ा लेकिन जब मुझे पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी चीज है आपकी life में जो आप बदलना चाहते हो, and I said nothing क्योंकि वो चीजें नहीं होती मेरी life में, तो शायद आज आपके सामने में नहीं होता तो अगर life में problems है, अगर life में struggle है, जब सर ने बोदा है, struggle is a part of life, and I strongly believe in that भारत वर्ष का सपना चंद्रकुप्त ने देखा, चानक्या ने देखा, और उस भारत वर्ष को बनाने के लिए जब ये संगर्ष जारी था और तब राजा धननन्द की डॉटर दूर दरास से चंद्रकुप्त को प्यार हो जाता है, और जब चानक्या उनको बोलते की नहीं, तुम्हें उससे दूर रहना है और तब चंद्रकुप्त बोलता है, आचारे कभी-कभी सोचता हो कि जिंदगी में या ये भारत के समराट बनने के लिए इतना त्याग, इतना बलिदान ना देना होता तो और तब चानक के रिप्लाइ करते हैं, तो हर कोई भारत का समराट होता अगर आईएस बनने के लिए, आईपिस बनने के लिए सेकरिफाइस करना नहीं पड़ेगा, अगर उसके लिए आपको त्याग नहीं करना पड़ेगा, तो आज पूरे इंडिया में हर गर में आपको आईएस आईपिस मिल जाएंगा मुझे exact date याद है 23rd March को मेरा interview था 20th February को मुझे hospital में admit किया गया क्योंकि मुझे infection हो गया था body at बहुत high fever था तो IV के अलावा कोई option नहीं था 1st of March को ठीक होके मैंने सुचा चलो देली निकलता है 2nd of March को मैं देली पहुचा 3rd March को वापस से tonsillitis का attack होने की वज़े से flight लेगे वापस से पालनपूर एमदाबाद again hospitalization 15th of March को I got relieved from the hospital 16th of March को मैं देली पहुचा और 23rd of March को I gave my UPSC interview एक महिने का hospitalization उसके बाद जब दिमाग में ये था कि मेरे साथ जो रोग interview दे रहे है वो एक महिने से preparation कर रहे है and एक महिने से मैं hospital में था again I thought this is the moment to prove yourself I went to the interview और पूरे इंडिया में second highest marks in interview